और बड़ी खबर आ रही है, LJP से जुड़ी हुई Patna में पारस गुट की बैठक खत्म हो गई है। Pashupati Paras निर्विरोध चुन लिए गए हैं अध्यक्ष के तौर पर और शाम पांच बजे इसका औपचारिक ऐलान किया जाएगा। सौरभ मेरे सहयोगी जुड़ गए हैं ज्यादा अपडेट के साथ। सौरभ, इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि निर्विरोध वो चुन लिए गए हैं अध्यक्ष पद के लिए और थोड़ी देर में इसका औपचारिक ऐलान भी हो जाएगा।
जी बिल्कुल, यह गुट जब अलग हुआ था उसी समय यह तय माना जा रहा था कि पशु Pashupati Paras ही इस गुट के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनेंगे और आज यह ऐलान हो गया। और जिस तरीके से यह पूरी प्रक्रिया हुई, सबसे बड़ी बात है कि बैठक शुरू होने के बाद Pashupati Paras ने अपना नामांकन नामांकन किया और उसके बाद सभी जो सांसद थे, हालांकि प्रिंस राज जो हैं इस बैठक में हिस्सा उन्होंने नहीं लिया, वह दिल्ली से Patna नहीं पहुंच पाए, लेकिन बाकी जो चार सांसद थे उन्होंने Pashupati Paras का समर्थन किया और उसके उसके बाद जो भी राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य थे सभी ने Pashupati Paras का समर्थन किया और एक घंटे का समय दिया गया था कि अगर किसी भी नेता को नामांकन करता, करता है तो वह लोकतांत्रिक प्रक्रिया है कि वह आ सकता है, लेकिन तीन बजे तक किसी नेता ने नामांकन नहीं किया और उसके बाद यह ऐलान किया गया कि निर्विरोध जो है इस गुट के, यानी Pashupati Paras गुट के जो LJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष होंगे वह पशु Pashupati Paras होंगे।
जी।
पांच बजे LJP कार्यालय में इसकी आधिकारिक ऐलान किया जाएगा। और सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर सूरजभान सिंह के घर पर जो बैठक चल रही थी वह अब खत्म हो गई है और यहाँ से सारे जो एमपी हैं वह यहाँ से प्रस्थान कर चुके हैं और पांच बजे का समय रखा गया है कि शाम पांच बजे LJP कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कर यह ऐलान किया जाएगा।
ये बहुत अहम है सौरभ, अगर अगर सूरज सूरजभान सिंह के घर पर बैठक हुई है और यहाँ पर अध्यक्ष पद का चुनाव हुआ है, लेकिन LJP दफ्तर जो है वहां पर कोई अब, अब, सरगर्मी नहीं देखने को मिली है, तो कब्जा किसका है उस दफ्तर पे, ये बहुत अहम सवाल है। तो क्या आज पांच बजे वहां से ऐलान करेंगे?
जी बिल्कुल, पहले यह कहा जा रहा था कि प्रेस कॉन्फ्रेंस पांच बजे यहीं पर होगा, यानी सूरजभान सिंह के घर पे ही किया जाएगा, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि यह गुट एक सिंबॉलिक संकेत देना चाहती है पूरे Bihar के लिए, पूरे देश के लिए कि अब केवल हमारा पार्टी पर कब्जा नहीं है, LJP कार्यालय पर भी हमारा कब्जा हो चुका है और इसीलिए प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है उसकी जगह बदली गई और उसको बदलकर LJP कार्यालय किया गया, क्योंकि अगर ये जानते हैं कि अगर LJP कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी और वहां से औपचारिक ऐलान किया जाएगा कि हमारे अगले राष्ट्रीय अध्यक्ष Pashupati Paras हैं, तो उसका जो मैसेज है वह दूर दूर तक जाएगा, इनके जो वोटर हैं उनके बीच में भी जाएगा, उनको यह लगे।
जी बिल्कुल, और ये जो वो दावा कर रहे हैं कि कार्यकर्ता उनके साथ हैं, ये पता चल जाएगा अगर दफ्तर पे शांति से वो ऐलान कर सकें अपने अध्यक्ष चुने जाने का, या फिर चिराग के जो समर्थक हैं वो उन्हें ऐसा करने पर रोकते हैं। सौरभ, बहुत बहुत शुक्रिया पूरी अपडेट हमें देने के लिए।